Hello Friends, इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं Alembic Limited के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 62.30 की करंट प्राइस चल रही है और ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट किया है। दोस्तों पहले भी हमने अक्टूबर मंथ में इस पर वीडियो बनाई थी, यहाँ से हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल सकता है। एक्जैक्टली हमें यहीं से बाउंस देखने को मिला और रेजिस्टेंस लेवल भी बता दिया था, ऑलमोस्ट 78 से लेकर 80 का जो है रेजिस्टेंस लेवल रहेगा। एक्जैक्टली इसी लेवल पर आने के बाद फिर से हमें रिजेक्शन में देखने को मिल चुके हैं। अभी देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट फिफ्थ दिसंबर से कंटिन्यूसली स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। अभी एग्जैक्टली स्टॉक जो है सपोर्ट जोन पे कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। एग्जैक्टली इसी लेवल पे आने के बाद ऊपर की ओर हमें बाउंस करता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि पहले भी स्टॉक इसी लेवल से ऊपर आ चुका था, तो एग्जैक्टली इसी लेवल से अगेन हमें ऊपर की ओर जो है फिर से फर्दर तेजी हमें कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो इस जोन के नीचे यानी कि सिक्सटी के आसपास का एसएल रख के आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो अठहत्तर से लेके अस्सी का ये जो सेम पहले जो रेजिस्टेंस था वही रहेगा। अभी देखिए यहाँ पे एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो एमएसीडी इंडिकेटर भी मजबूती के सिग्नल हमें देता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करेंगे तो 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हो रेवेन्यू में जंप देखने को मिल रहा है, लेकिन प्रॉफिट में हल्की सी गिरावट भी हमें देखने को मिल रही है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग दिखाई दे रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री का प्लान करते हैं तो एक बार जरूर नो रेड फ्लैग देख के ही उसमें एंट्री का प्लान बनाएं। जब भी आप कोई भी वीडियो वॉच करते हैं टेक्निकल एनालिसिस की तो पूरी वॉच करिए ताकि आपको उसमें एंट्री बनानी है या नहीं बनानी है इस पर डिसीजन लेने में आसानी हो। हाफ नॉलेज बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में। दोस्तों आ चुके हैं ऐप में। ऐप में आने के बाद वॉच लिस्ट में आके सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करके ऐड कर लेना है। अगेन हम उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद देखिए यहाँ पे बाय का ऑप्शन दिया है, बाय पे हम टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे हमें क्वान्टिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे इसकी 250 क्वान्टिटी चाहिए तो यहाँ पे हम 250 क्वान्टिटी एंटर करेंगे। यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो, जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है 62.30। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 60 पे तो यहाँ पे आप 60 एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कन्फर्म आ जाएगा। कन्फर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही इसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।